Hot weather season. So due to the apparent northward movement of the sun, the global heat belt shifted toward uh, northwards. तो इसमें बोला है कि due to apparent northward movement of the sun, कि मतलब कि जो सन है वो नॉर्थ की तरफ मूव होता हुआ दिखाई देता है, तो उसकी वजह से जो ग्लोबल हीट बेल्ट है वो नॉर्थवर्ड शिफ्ट हो जाती है। अब इन दो लाइनों में ये क्या कहना चाह रहे हैं कि हमने ये देखा था कि जो अर्थ है that revolves around the sun, और एक टाइम ऐसा होता है जिस टाइम पे जो नॉर्दर्न हेमिस्फेयर है दैट इज़ मोर टिल्टेड और more closer to the sun, and there is a period during December to January when the southern hemisphere is closer to the sun. And now uh, we are talking about this one when the northern hemisphere is tilted towards the sun. तो वो बोल रहे हैं कि जब ऐसा लगता है कि जो सन है वो नॉर्थ की तरफ मूव कर रहा है, देखो एक्चुअली जो सन है दैट इज स्टेशनरी, अर्थ ही मूव कर रही है, सन अपनी जगह पे ही है। अब क्योंकि जब ये वाला पीरियड आएगा तो अर्थ पे क्या लगेगा, ऐसा लगेगा कि सन ऊपर की तरफ शिफ्ट हो गया है, बट एक्चुअली सन ऊपर की तरफ शिफ्ट नहीं हुआ है, सन नॉर्थ की तरफ नहीं गया है, अर्थ जो है वो इस पोजीशन पे है कि जो नॉर्थ हेमिस्फेयर है, अर्थ का नॉर्दर्न हेमिस्फेयर है, वो ज़्यादा झुका हुआ है सूरज की तरफ, इसीलिए जो नॉर्दर्न हेमिस्फेयर है वो बहुत ज़्यादा हीट सनलाइट जो है वो एक्सपीरियंस करेगा। सो, इसमें वही बोला कि due to apparent northward movement, apparent मतलब कि ऐसा लग रहा है कि सन ऊपर की तरफ नॉर्थ की तरफ मूव कर रहा है, एक्चुअली मूव नहीं कर रहा, तो उसकी वजह से क्या होता है कि जो ग्लोबल हीट बेल्ट है वो नॉर्थवर्ड शिफ्ट हो जाती है। अब अर्थ जो है वो ऐसे टिल्टेड है, ये नॉर्दर्न हेमिस्फेयर में अब जब डायरेक्ट सनलाइट रिसीव होगी तो इसका मतलब कि पहले जब आप यहाँ मार्च के टाइम पे देख रहे हो इक्विनॉक्स में, तब पूरा जो अर्थ है वो इक्वेटर जो है वो डायरेक्टली हीट रिसीव कर रहा है, बट जैसे ही ये वाला पीरियड आएगा इस टाइम पे क्या होगा, अब डायरेक्ट सनलाइट पड़ेंगी ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे, तो जो सनलाइट थी वो इधर से इक्वेटर से नॉर्थवर्ड शिफ्ट हो गई। तो वही है कि जो ग्लोबल हीट बेल्ट है अब वो नॉर्थवर्ड शिफ्ट हो गया है, कि मतलब जो नॉर्दर्न हेमिस्फेयर है that is going to receive most of the sunlight. As such from March to May it is hot weather season, और इसीलिए मार्च से लेके मई जो है इस टाइम पे Hot weather Season होता है। The influence of the shifting of the heat belt can be seen clearly from temperature recordings taken during March May at different latitudes. अभी जो शिफ्टिंग है ऑफ द हीट बेल्ट, इसको हम एक तरीके से नोटिस कर सकते हैं कैसे, अगर हम टेम्परेचर्स को अलग-अलग जगह पे अलग-अलग लैटिट्यूड्स पे नोट करें। अब देखो अर्थ है, ये इक्वेटर, ये अलग-अलग लैटिट्यूड्स हैं, ये अलग-अलग लैटिट्यूड्स हैं बीच-बीच में, और आप मान लो ये वाला जो है ये वाला ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है। अब जब धीरे-धीरे करके अर्थ जो है सामने इस पोजीशन पे आएगी जिसमें डायरेक्ट जो सनलाइट है वो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे पड़े, उससे पहले क्या होगा, इक्वेटर से धीरे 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 करके जो सनलाइट है वो इन लैटिट्यूड से होते हुए ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे पहुंचेगी।
देखो, जब हम ये वाले इक्विनॉक्स की बात करें, इस टाइम पे हम कह रहे हैं कि डायरेक्ट सनलाइट किस पे रिसीव हो रही है, इक्वेटर पे। तो जब अर्थ इस तरफ मूव करेगी तो इक्वेटर से जस्ट ऊपर वाला थोड़ा सा लैटिट्यूड जो है वो डायरेक्ट सनलाइट रिसीव करेगा, मतलब वहाँ पे हीट होगी। फिर जब और यहाँ पे होगा तो इक्वेटर से थोड़ा और ऊपर, मतलब इस वाले से और ऊपर वाले जो लैटिट्यूड है उसमें डायरेक्ट सनलाइट पड़ेगी। और अल्टीमेटली जब अर्थ इस पोजीशन पे पहुंचेगी तब जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है वो डायरेक्ट सनलाइट रिसीव करेगा। कहने का मतलब ये है कि ऐसा नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ इक्वेटर, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन ही डायरेक्ट एक्सपीरियंस करते हैं सनलाइट को, बल्कि ये तो हमने थोड़ा सा सहूलियत के लिए, समझाने के लिए, पढ़ने के लिए हमने कुछ पीरियड्स डिसाइड कर लिए हैं, मतलब उनको मार्क कर लिया कि अच्छा ये वाला पीरियड ये है, इस वाले, अ, जो जून है इस टाइम पे डायरेक्ट, अ, जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है उस पर सनलाइट आती है, फिर सितंबर पे फिर से इक्वेटर पे शिफ्ट हो जाती है, दिसंबर में फिर ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन पे पहुंच जाती है और मार्च में फिर से इक्वेटर पे पहुंच जाती है। बट इसका मतलब ये है कि जब ये ऐसे होते हुए जा रही है ना, तो हर एक लैटिट्यूड से जो सनलाइट है वो शिफ्ट करेगी। जब मार्च से, मार्च में किस पे था, इक्वेटर पे, ये इक्वेटर है मान लो, और यहाँ पे है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ठीक है। अब जब ये मार्च से लेके इस जून तक पहुंचेगी तो वो ह-, ये बीच के लैटिट्यूड्स में भी डायरेक्ट सनलाइट होती हुई जाएगी। इसका मतलब हम इस शिफ्ट को बहुत अच्छे से एक्सपीरियंस कर सकते हैं कि जब हमारे यहाँ नीचे वाले लैटिट्यूड्स पे टेम्परेचर ज़्यादा होगा, फिर थोड़े दिन बाद इस वाले पे टेम्परेचर मैक्सिमम दिखाई देगा, फिर थोड़े दिन बाद इस पे, फिर थोड़े दिन बाद इस पे मैक्सिमम होगा, और जून में जाके 22 जून को मैक्सिमम हमें ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे जो है वो मैक्सिमम हीट और सनलाइट जो है रिसीव होती हुई दिखाई देगी। तो वो वही कह रहे हैं कि अगर हम नीचे से लेके ऊपर तक का जो टेम्परेचर है, हमारे जो सदर्न हेमिस्फेयर है, अ, जो हमारा सदर्न इंडिया है, हमारा जो पेनिनसुला है, उससे लेके हम धीरे-धीरे करके ऊपर तक, इंडिया के ऊपर वाले जो लैटिट्यूड्स हैं उनको, उनका टेम्परेचर अगर हम नोट करेंगे तो हमें पता चलेगा कि हाँ भाई सन जो है वो शिफ्ट कर रहा है। पहले सबसे नीचे हीट ज़्यादा है, फिर ऊपर, फिर ऊपर और फिर ऊपर। इसका मतलब कि धीरे-धीरे करके सन जो है वो ऊपर की तरफ हमें शिफ्ट होता हुआ दिखाई दे रहा है, या यूँ कहें धीरे-धीरे करके जो अर्थ का नॉर्दर्न हेमिस्फेयर है वो सन के आगे आ रहा है। तो in March the highest temperature is about 38 degree Celsius recorded on the Deccan plateau. अब अगर हम मार्च की बात करें तो जो हमारे डेक्कन प्लेट्यू है उस टाइम पे जो हाईएस्ट टेम्परेचर है वो रहता है कितना, 38 degree Celsius. In April temperatures in Gujarat and Madhya Pradesh are around 42 degree Celsius. वहीं फिर हम अप्रैल में देखते हैं तो अब अप्रैल में ज़्यादा, अ, जो टेम्परेचर है वो हमें गुजरात और मध्य प्रदेश वाले इलाके पे देखने मिलेगा। मतलब कि पहले ये जो डेक्कन प्लेट्यू था हमारा वहाँ पे था, फिर अब ये मार्च वाला पीरियड है, अब अप्रैल में हमें यहाँ गुजरात और मध्य प्रदेश वाले इलाके में ज़्यादा हीट दिखाई देगी। In peninsula India, sorry, in May temperature of 45 degree Celsius is common in a north western parts of the country. और अगर हम मई की बात करें तो मई में क्या होता है कि नॉर्दर्न जो इंडिया है, दिल्ली वाला इलाका हो गया, तो ये जो पूरा नॉर्दर्न इंडिया है यहाँ पे नॉर्मल जो टेम्परेचर है वो 45 डिग्री देखने मिलता है। नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट की हम बात करें तो इन इलाकों में, नॉर्थ इंडिया में, नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट में जो टेम्परेचर वो बहुत ज़्यादा दिखाई देता है, मैक्सिमम दिखाई देता है मई के महीने में। ठीक है, वो कितना होता है, लगभग 45 डिग्री सेल्सियस आमतौर पे हमें देखने मिलेगा। मतलब कि वही बता रहे हैं कि धीरे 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 करके जो टेम्परेचर है, हाईएस्ट टेम्परेचर, वो ऊपर की तरफ शिफ्ट होता जा रहा है। इसका मतलब सन की मूवमेंट ऊपर की तरफ हो रही है, अपेरेंट मूवमेंट हो रही है। In peninsular India temperatures remain lower due to the moderating influence of the ocean. अब ये हम जब हमने winter के बारे में पढ़ा था तब भी हमने देखा था कि जो हमारा पेनिनसुलर इंडिया है उसमें बहुत ज़्यादा सर्दी या बहुत ज़्यादा गर्मी एक्सपीरियंस नहीं होने वाली है। तो गर्मियों के टाइम पे भी यहाँ पे मॉडरेटिंग टेम्परेचर ही रहेगा क्योंकि ये ओशन के पास है। The summer months experience rising temperature and falling air pressure in the northern part of the country. अब समर्स में क्या होता है, क्योंकि जो नॉर्दर्न हेमिस्फेयर है, जो नॉर्दर्न इंडिया है, वो सबसे ज़्यादा हीट रिसीव कर रहा है, तो वहाँ पे टेम्परेचर ज़्यादा होने के कारण क्या होगा, लोअर प्रेशर बन जाएगा, एयर प्रेशर जो है वो फॉल कर जाएगा, एयर प्रेशर वहाँ पे कम होगा। और इस वजह से क्या होगा कि जो हवाएं हैं वो नीचे की तरफ से, साउथ वेस्ट तरफ से नॉर्दर्न हेमिस्फेयर की तरफ, नॉर्दर्न इंडिया की तरफ, जो हमारे गैंगेटिक प्लेन्स हैं उनकी तरफ जो हवाएं हैं वो खिंची चली आएंगी। Towards the end of May, an elongated low pressure area develops in the region extended from the Thar Desert in the northwest to Patna and Chota Nagpur Plateau in the east and southeast. अब मई के एंड तक क्या होता है, जैसे ही मई मंथ का एंड आ रहा होता है उस टाइम पे एक एलोंगेटेड लो प्रेशर एरिया बन जाता है, मतलब कि बहुत बड़ा सा लो प्रेशर एरिया, मतलब ऐसा एरिया जहाँ पे बहुत ज़्यादा गर्मी है, बहुत ज़्यादा लो प्रेशर बना हुआ है, वो एरिया क्रिएट हो जाता है। अब ये एरिया कहाँ से कहाँ तक है, एक्सटेंडेड फ्रॉम थार डेजर्ट, जो हमारा राजस्थान में थार डेजर्ट है वहाँ से लेके जो हमारा छोटा नागपुर प्लेट्यू है वहाँ तक ये जो पूरा लो प्रेशर एरिया है वो क्रिएट हो जाता है। Circulation of air begins to set in around this trough. और इस लो प्रेशर एरिया के बीच में क्या है, बहुत ज़्यादा हवाएं जो है वो चलने लगती हैं। A striking feature of the hot weather season is the loo. अब जब आप गर्मियों में भी घर से बाहर निकलते होंगे तो मम्मी आपको बोलती होंगी कि अरे भरी दोपहर में मत जा, लू लग जाएगी। तो जो गर्मी वाला मौसम होता है उसमें लू जो है वो एक बड़ा ही सिग्निफिकेंट सा फीचर है उसका। लू क्या होता है, These are strong, gusty, hot, dry winds blowing during the day over the north and the northwestern India. ये बहुत ही ज़्यादा तेज़ गस्टी होती हैं, बहुत तेज़ चलती हैं, इसका मतलब Hot होती हैं, गर्म होती हैं और साथ ही साथ सूखी होती हैं, ड्राई होती हैं, अपने अंदर कोई भी पानी लेके वो नहीं चल रही होती हैं। तो ये जो बहुत ही तेज़ चलने वाली गर्म सूखी हवाएं होती हैं जो कि north and north western India पे बह रही होती हैं, इन्हीं को हम कहते हैं लू। ठीक है, Sometimes they even continue until late in the evening. और कभी-कभी ये जो हवाएं हैं वो शाम तक भी बहती है, मतलब कि जो लू है वो नॉर्मली दोपहर में चलती है ना। हमारे जो पेरेंट्स हैं वो गर्मियों में दोपहर में हमें बाहर जाने से मना करते हैं कि लू लग जाएगी, बट कभी कभी ये जो लू है वो शाम तक भी चल रही होती है। Direct exposure to these winds may even prove to be fatal. और अगर आप बहुत ज़्यादा देर तक लू में बाहर रहते हो तो उसकी वजह से आपकी जो तबीयत है वो भी ख़राब हो सकती है। Dust storms are very common during the month of May in the northern India. और मई के मंथ में जो नॉर्दर्न इंडिया है वहाँ पे डस्ट स्टॉर्म्स मतलब जो धूल भरी आंधियाँ होती हैं वो बहुत ज़्यादा कॉमन होती हैं। These storms bring temporary relief as they lower the temperature and may bring light rain and cool breeze. अब ये जो स्टॉर्म्स हैं, जो डस्ट स्टॉर्म्स हैं, ये कभी कभी थोड़े फ़ायदेमंद भी होते हैं क्योंकि ये क्या करते हैं, ये टेम्परेचर को थोड़ा कम कर देते हैं और कभी कभी ये अपने साथ थोड़ी बहुत हल्की फुल्की रेन, बारिश और ठंडी हवाएं जो हैं वो भी लाते हैं। तो मतलब कभी कभी ये जो स्टॉर्म्स चल रहे हैं, ये जो आंधी आती हैं वो थोड़ा सा रिलीफ दे देती हैं लोगों को क्योंकि गर्मी से थोड़ा सा आराम मिल जाता है। This is also the season for localized thunderstorms associated with violent winds, torrential downpours often accompanied by hail. और यही सीज़न ऐसा होता है जिसमें कि कभी-कभी हमें लोकलाइज्ड थंडरस्टॉर्म्स मतलब जो आसपास के इलाके में बनने वाले जो तूफान है, आंधी तूफान है, थंडरस्टॉर्म्स हैं, वो दिखाई देते हैं, वो बन जाते हैं। और इसमें क्या होता है कि बहुत तेज़ तेज़ हवाएं चल रही होती हैं और कभी-कभी जो डाउनपोर है मतलब कि बारिश जो है वो भी हो जाती है, साथ ही साथ कभी-कभी ओले जो हैं, हेल मतलब कि जो ओले पड़ते हैं वो भी हमें दिखाई देते हैं। मतलब कि वैसे तो बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही होती है, बट क्योंकि इस पूरे गर्मी के कारण एक बहुत ज़्यादा लोअर प्रेशर क्रिएट हो रहा है, एक ऐसा एरिया क्रिएट हो रहा है जहाँ पे बहुत ज़्यादा लो प्रेशर है, तो उस वजह से कभी-कभी हमें यहाँ बहुत ज़्यादा तेज़ चलने वाली आंधियाँ और तूफान जो कि अपने साथ कभी-कभी थोड़ी बहुत बारिश भी ले आती हैं और इस वजह से लोगों को थोड़ी सी रिलीफ जो है वो मिल जाता है। In West Bengal these storms are known as Kal Baisakhi. और वेस्ट बंगाल में जो स्टॉर्म्स चलते हैं इस टाइम पे, गर्मी के टाइम पे, इनको क्या कहते हैं? Kal Baisakhi. Towards close of the summer season, pre-monsoon showers come uh, are common specially in Kerala and Karnataka. अब जब गर्मी जो है वो ख़त्म होने ही वाली होती है, जून के टाइम पे अगर हम बात करें तो इस टाइम पे क्या होता है कि जो हमारा सदर्न इंडिया है वहाँ पे प्री मानसून शावर्स जो है वो स्टार्ट हो जाते हैं। प्री मानसून शावर्स क्या होते हैं, हम पूरा चैप्टर ही मानसून के बारे में हमने पढ़ा है तो हमें ये तो पता ही है कि जब मानसून प्रॉपर जो बारिश आ रही है उससे पहले जो हल्की फुल्की बूंदाबांदी देखने मिलती है, थोड़ी बहुत बारिश देखने मिलती है, वो प्री मानसून शावर्स हैं। ठीक है, मतलब मानसून में क्या है, लगातार तीन चार दिन एकदम तेज से बारिश होगी किसी जगह पे, बट वहीं उस पूरी प्रॉपर बारिश से पहले जो थोड़ी बहुत बारिश होती है, हल्की फुल्की बारिश होती है, that is that is pre monsoon showers. तो ये हमें स्पेशली केरला एंड कर्नाटका में देखने मिलते हैं। They help in early ripening of mangoes and are often referred to as mango showers. अब ये जो प्री मानसून शावर्स होते हैं वो क्या करते हैं, वो मैंगोज़ को थोड़ा जल्दी पकने में हेल्प करते हैं। मतलब जो आम है वो इन शावर्स की वजह से मौसम थोड़ा ठंडा हो जाता है, इस वजह से जो आम है वो और ज़्यादा तेज़ी से पकते हैं। And are often referred to as mango showers, और इनको इसीलिए क्या कहते हैं, मैंगो शावर्स भी कहते हैं।
तो ये था हमारा Summer Season. इसमें हमने देखा कि Summer Season जो है किन किन महीनों में आता है और इसके बाद किस तरीके से प्री मानसून शावर्स आते हैं, लू के बारे में पढ़ा। और अब नेक्स्ट वीडियो में हम एडवांसिंग मानसून के बारे में पढ़ेंगे कि जब मानसून आ जाता है तब क्या, अ, जो कंडीशंस है वो इंडिया में रहती हैं।